राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Nitin DeoL में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे एक नवंबर 2021 मंडी के ताज़ा भाव के बारे में। आज जो हम मंडियों की जानकारी आपको किसान भाइयों देने वाले हैं, ये वीडियो आपकी लगभग 14 से 15 मिनट के आसपास की हो जाएगी। काफ़ी बड़ी वीडियो रहेगी, लेकिन बड़ी वीडियो किसान भाइयों इसलिए बनानी पड़ रही है क्योंकि इसके अंदर सभी मंडियों के पूरी भाव की पूरी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। लगभग छः से लेकर सात की धान किस्मों की सभी जानकारियां आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो वीडियो बड़ी हो जाएगी, तो आपकी जो भी मंडी है लगभग सभी मंडियों की पूरी जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। यदि कोई मंडी रह जाती है तो किसान भाइयों आपसे निवेदन है कि अपनी मंडी का नाम और अपने धान का नाम नीचे कमेंट कर दें, जिससे कि कल की जो वीडियो आएगी वो वीडियो भी किसान भाई चौदह से पंद्रह मिनट की आएगी और उसमें आपकी मंडी का और आपके धान के रेट पता करके आपको अच्छी तरीके से बता दिया जाए। क्योंकि किसान भाइयों छोटी वीडियो यदि हम बनाते हैं तो उसके अंदर ज़्यादा मंडियों को हम नहीं ले पाते हैं, ज़्यादा धान की किस्मों को नहीं ले पाते हैं, इसलिए ये वीडियो थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी। लेकिन आपको बिल्कुल सही और सटीक जानकारी देने की कोशिश करूंगा और ज़्यादा से ज़्यादा मंडियां लूंगा और ज़्यादा से ज़्यादा धानों के बारे में आपको बताऊंगा कि किसकी क्या कीमत आपके यहाँ मंडियों में रहने वाली है। इस समय पर किसान भाइयों धान के अंदर आवक तेज हो गई है, धान की जो कीमतें हैं वो तेज हो रही हैं, लगातार कीमतों में बढ़वार देखने को मिल रही है। तो अपने धान को और दो से तीन दिन किसान भाइयों रोक के रखें, जिससे कि आपको ज़्यादा अच्छा रेट जो अपने धान की फसल का मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले किसान भाई जो आज हम ले रहे हैं, हम ले रहे हैं जिंद मंडी। और जिंद मंडी के अंदर किसान भाइयों धान ग्यारह इक्कीस की कीमत है छत्तीस सौ साठ रुपये और धान ग्यारह इक्कीस कंबाइन वाले की कीमत है चौंतीस सौ रुपये। धान सत्रह अठारह की कीमत हाथ वाले की रहेगी चौंतीस सौ पचास रुपये। धान सत्रह अठारह कंबाइन वाले की रहेगी तैंतीस सौ बीस रुपये और शरबती धान की कीमत हाथ वाले की कीमत रहेगी आज बाईस सौ अस्सी रुपये। अगली मंडी लेते हैं किसान भाइयों टोहाना मंडी। टोहाना मंडी के अंदर धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी छत्तीस सौ रुपये। धान ग्यारह इक्कीस हाथ वाले की कीमत रहेगी छत्तीस सौ चालीस रुपये। धान सत्रह अठारह की कीमत रहेगी तैंतीस सौ पचास रुपये। धान चौदह जीरो एक की कीमत रहेगी तैंतीस सौ बीस रुपये। धान ग्यारह इक्कीस कंबाइन वाले की कीमत रहेगी तैंतीस सौ अस्सी रुपये। धान पंद्रह जीरो नौ की कीमत रहेगी बत्तीस सौ चालीस रुपये। धान पीवी वन की कीमत रहेगी अट्ठाईस सौ अस्सी रुपये। अब अगली मंडी ले लेते हैं किसान भाइयों खरखोदा मंडी। खरखोदा मंडी के अंदर किसान भाइयों धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी छत्तीस सौ रुपये। धान सत्रह अठारह की कीमत रहेगी चौंतीस सौ चालीस रुपये। धान पंद्रह जीरो नौ की कीमत आज रहेगी बत्तीस सौ पचास रुपये।
अगली मंडी लेते हैं किसान भाइयों रतिया मंडी। रतिया मंडी के अंदर किसान भाइयों धान चौदह जीरो एक की कीमत रहेगी तैंतीस सौ दस रुपये, धान पीबी वन की कीमत रहेगी उनतीस सौ साठ रुपये, धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी तैंतीस सौ रुपये, धान सत्रह अठारह की कीमत रहेगी तैंतीस सौ बीस रुपये, धान पंद्रह जीरो नौ की कीमत रहेगी बत्तीस सौ साठ रुपये। अब अगली मंडी लेते हैं किसान भाइयों सोनीपत मंडी। सोनीपत मंडी के अंदर धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी पैंतीस सौ सत्तर रुपये, धान चौदह जीरो एक की कीमत रहेगी तैंतीस सौ बीस रुपये, धान सत्रह अठारह की कीमत रहेगी तैंतीस सौ दस रुपये। अगली मंडी लेते हैं ढांड मंडी। यहाँ पर किसान भाइयों धान पंद्रह जीरो नौ की कीमत रहेगी इकतीस सौ नब्बे रुपये, धान ग्यारह इक्कीस की कीमत यहाँ पर रहेगी तैंतीस सौ सत्तर रुपये और धान बासमती की कीमत यहाँ पर रहेगी चवालीस सौ रुपये। तो इस तरीके से चार से पांच मंडियां हो चुकी हैं। अगली मंडी किसान भाइयों हमारी आती है नरवाना मंडी। नरवाना मंडी के अंदर किसान भाइयों धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी चौंतीस सौ दस रुपये, धान पंद्रह जीरो नौ की कीमत रहेगी इकतीस सौ चालीस रुपये, धान ग्यारह इक्कीस की कीमत यहाँ पर रहेगी चौंतीस सौ अस्सी रुपये। अगली मंडी आती है किसान भाइयों डिबई मंडी। डिबई मंडी के अंदर धान पंद्रह जीरो नौ की कीमत रहेगी इकतीस सौ दस रुपये, धान सुगंधा की कीमत रहेगी सत्ताईस सौ पचास रुपये, धान शरबती की कीमत रहेगी बाईस सौ बीस रुपये। इसके साथ धान ग्यारह इक्कीस की कीमत यहाँ पर रहेगी सैंतीस सौ चालीस रुपये। अब अगली मंडी आती है हमारी हाशी मंडी। हाशी मंडी के अंदर किसान भाइयों धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी सैंतीस सौ बीस रुपये, धान पंद्रह जीरो नौ की कीमत रहेगी इकतीस सौ बीस रुपये और धान सत्रह अठारह की कीमत किसान भाइयों यहाँ पर रहेगी चौंतीस सौ चालीस रुपये। अब किसान भाइयों अगली मंडी ले लेते हैं। अगली मंडी आती है किसान भाइयों हमारी डिबई मंडी। डिबई मंडी के अंदर किसान भाइयों धान पंद्रह जीरो नौ की कीमत रहेगी इकतीस सौ दस रुपये, सुगंधा धान कीमत रहेगी सत्ताईस सौ पचास रुपये, शरबती धान की कीमत रहेगी बाईस सौ बीस रुपये और किसान भाइयों इसके साथ साथ धान ग्यारह इक्कीस की कीमत यहाँ पर रहेगी पैंतीस सौ अस्सी रुपये। अब आती है हमारी अगली मंडी। अगली मंडी है किसान भाइयों हमारी समालखा मंडी। यहाँ पर धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी छत्तीस सौ रुपये, यहाँ पर धान पंद्रह जीरो नौ की कीमत रहेगी बत्तीस सौ बीस रुपये और धान सत्रह अठारह की कीमत किसान भाई यहाँ पर रहेगी चौंतीस सौ पचास रुपये। अगली मंडी ले लेते हैं नारनौद मंडी। नारनौद मंडी के अंदर किसान भाई धान ग्यारह ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी छत्तीस सौ साठ रुपये, धान ग्यारह इक्कीस कंबाइन वाले की कीमत रहेगी चौंतीस सौ पचास रुपये, धान पंद्रह जीरो नौ की कीमत यहाँ पर रहेगी बत्तीस सौ रुपये और धान चौदह जीरो एक की कीमत यहाँ पर रहेगी बत्तीस सौ बीस रुपये। अगली मंडी आती है किसान भाई रानिया मंडी और रानिया मंडी के अंदर धान पंद्रह जीरो नौ की कीमत रहेगी बत्तीस सौ दस रुपये, धान पीबी वन की कीमत रहेगी तीन हजार बीस रुपये, धान चौदह जीरो एक की कीमत रहेगी बत्तीस सौ चालीस रुपये और धान सत्रह अठारह की कीमत यहाँ पर रहेगी चौंतीस सौ अस्सी रुपये। अगली मंडी आती है किसान भाइयों एलनाबाद मंडी। एलनाबाद मंडी के अंदर किसान भाइयों धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी छत्तीस सौ अस्सी रुपये, धान पंद्रह जीरो नौ की कीमत रहेगी इकतीस सौ नब्बे रुपये, धान चौदह जीरो एक की कीमत रहेगी बत्तीस सौ साठ रुपये।
अगली मंडी आती है किसान भाइयों गोहाना मंडी। गोहाना मंडी के अंदर धान चौदह जीरो एक कंबाइन वाली कीमत रहेगी इकतीस सौ नब्बे रुपये, धान चौदह जीरो एक हाथ वाली कीमत रहेगी बत्तीस सौ बीस रुपये, धान पंद्रह जीरो नौ हाथ वाली कीमत रहेगी तैंतीस सौ नब्बे रुपये, धान पंद्रह जीरो नौ कंबाइन वाली कीमत रहेगी इकतीस सौ नब्बे रुपये, धान सत्रह अठारह कंबाइन वाले की कीमत रहेगी बत्तीस सौ सत्तर रुपये, धान सत्रह अठारह हाथ वाले की कीमत रहेगी चौंतीस सौ अस्सी रुपये, धान ग्यारह इक्कीस कंबाइन वाले की कीमत रहेगी तैंतीस सौ पचास रुपये और धान ग्यारह इक्कीस हाथ वाले की कीमत रहेगी छत्तीस सौ नब्बे रुपये। अगली मंडी आती है किसान भाइयों भूना मंडी। भूना मंडी के अंदर धान सत्रह अठारह की कीमत रहेगी तैंतीस सौ सत्तर रुपये, धान चौदह जीरो एक की कीमत रहेगी बत्तीस सौ दस रुपये, धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी चौंतीस सौ तीस रुपये और धान पंद्रह जीरो नौ की कीमत यहाँ पर रहेगी तीन हजार अस्सी रुपये। अगली मंडी आती है नाभा मंडी। यहाँ पर धान पंद्रह जीरो नौ की कीमत रहेगी तैंतीस सौ पचास रुपये, धान डीपी चौदह जीरो एक की कीमत रहेगी तैंतीस सौ साठ रुपये, धान सत्रह अठारह की कीमत रहेगी पैंतीस सौ पचास रुपये और धान ग्यारह इक्कीस की कीमत यहाँ पर रहेगी छत्तीस सौ साठ रुपये। अगली मंडी आती है सफ़ीदों मंडी। सफ़ीदों मंडी के अंदर धान पंद्रह जीरो नौ की कीमत रहेगी बत्तीस सौ पचास रुपये, धान सत्रह अठारह की कीमत रहेगी पैंतीस सौ बीस रुपये, धान ग्यारह इक्कीस की कीमत यहाँ पर रहेगी छत्तीस सौ साठ रुपये। अगली मंडी आ जाती है किसान भाइयों हमारी उकलाना मंडी। उकलाना मंडी के अंदर धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी तैंतीस सौ दस रुपये, धान सत्रह अठारह की कीमत रहेगी पैंतीस सौ रुपये और धान डीपी चौदह जीरो एक की कीमत यहाँ पर रहेगी तैंतीस सौ पचास रुपये। अगली मंडी आती है किसान भाइयों जुलाना मंडी। जुलाना मंडी के अंदर धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी सैंतीस सौ तीस रुपये, धान सत्रह अठारह की कीमत रहेगी पैंतीस सौ रुपये और धान पंद्रह जीरो नौ की कीमत यहाँ पर रहेगी बत्तीस सौ चालीस रुपये। अगली मंडी आती है चीका मंडी। चीका मंडी के अंदर किसान भाइयों धान डीपी चौदह जीरो एक की कीमत रहेगी तैंतीस सौ चालीस रुपये, धान सत्रह अठारह की कीमत रहेगी तैंतीस सौ दस रुपये, धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी तैंतीस सौ बीस रुपये, धान चौदह जीरो एक की कीमत रहेगी तैंतीस सौ पचास रुपये और धान पी बी वन की कीमत रहेगी इकतीस सौ दो रुपये। अब आती है किसान भाइयों हमारी सिरसा मंडी। सिरसा मंडी के अंदर किसान भाइयों धान पंद्रह जीरो नौ की कीमत रहेगी बत्तीस सौ पचास रुपये, धान पी बी वन की कीमत रहेगी इकतीस सौ दस रुपये, धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी तैंतीस सौ नब्बे रुपये, धान चौदह जीरो एक की कीमत रहेगी बत्तीस सौ नब्बे रुपये और धान सत्रह अठारह की कीमत रहेगी तैंतीस सौ दस रुपये। अब आती है गढ़मुक्तेश्वर मंडी। यहाँ पर किसान भाई धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी सैंतीस सौ पचास रुपये, धान सत्रह अठारह की कीमत रहेगी पैंतीस सौ अस्सी रुपये, धान चौदह जीरो एक की कीमत रहेगी चौंतीस सौ बीस रुपये और धान पंद्रह जीरो नौ की कीमत यहाँ पे रहेगी तैंतीस सौ रुपये। अगली मंडी आती है किसान भाइयों पानीपत मंडी। पानीपत मंडी के अंदर धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी छत्तीस सौ तीस रुपये, धान सत्रह अठारह की कीमत रहेगी चौंतीस सौ पचास रुपये, धान चौदह जीरो एक की कीमत रहेगी इकतीस सौ पचास रुपये।
और धान पंद्रह ज़ीरो नौ की कीमत यहाँ पर रहेगी तैंतीस सौ रुपये। अगली मंडी आती है नरेला मंडी। नरेला मंडी के अंदर किसान भाई धान पंद्रह ज़ीरो नौ की कीमत रहेगी बत्तीस सौ बीस रुपये, धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी सैंतीस सौ रुपये, धान सत्रह अठारह की कीमत रहेगी चौंतीस सौ चालीस रुपये, धान चौदह ज़ीरो एक की कीमत रहेगी इकतीस सौ पचास रुपये। अब आती है बरवाला मंडी। बरवाला मंडी के अंदर किसान भाई धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी छत्तीस सौ पचास रुपये, कंबाइन वाले ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी पैंतीस सौ दस रुपये, धान पंद्रह ज़ीरो नौ की कीमत रहेगी इकतीस सौ नब्बे रुपये, धान चौदह ज़ीरो एक की कीमत रहेगी बत्तीस सौ बीस रुपये। अब आती है हमारी जाखल मंडी। जाखल मंडी के अंदर किसान भाई धान पंद्रह ज़ीरो नौ की कीमत रहेगी तैंतीस सौ रुपये, धान चौदह ज़ीरो एक की कीमत रहेगी तैंतीस सौ पिचानवे रुपये, धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी सैंतीस सौ बीस रुपये और धान ग्यारह इक्कीस की कीमत यहाँ पर रहेगी छत्तीस सौ पचास रुपये। अब आती है किसान भाइयों फजिलका मंडी। फजिलका मंडी के अंदर धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी सैंतीस सौ बीस रुपये, धान पंद्रह ज़ीरो नौ की कीमत रहेगी यहाँ पर तैंतीस सौ पचास रुपये और धान चौदह ज़ीरो एक की कीमत यहाँ पर रहेगी चौंतीस सौ रुपये। अब आती है किसान भाइयों हमारी अगली मंडी कलायत मंडी। कलायत मंडी के अंदर धान सत्रह अठारह की कीमत रहेगी तैंतीस सौ अस्सी रुपये, धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी चौंतीस सौ पचास रुपये, धान डीपी की कीमत रहेगी बत्तीस सौ बीस रुपये और धान सत्रह अठारह हाथ वाली कीमत रहेगी पैंतीस सौ पचास रुपये। इसके साथ साथ किसान भाइयों धान सत्रह अठारह कंबाइन वाले कीमत रहेगी तैंतीस सौ अस्सी रुपये, धान ग्यारह इक्कीस कंबाइन वाली कीमत रहेगी चौंतीस सौ पचास रुपये और धान डीपी कंबाइन वाली कीमत रहेगी बत्तीस सौ बीस रुपये। अब आती है किसान भाइयों हमारी कैथल मंडी। कैथल मंडी के अंदर धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी छत्तीस सौ रुपये और धान ग्यारह इक्कीस कंबाइन वाले कीमत रहेगी चौंतीस सौ पचास रुपये। धान सत्रह अठारह कीमत रहेगी पैंतीस सौ साठ रुपये और धान सत्रह अठारह कंबाइन वाले कीमत रहेगी चौंतीस सौ नब्बे रुपये। अगली मंडी आती है किसान भाइयों पिहोवा मंडी। पिहोवा मंडी के अंदर धान डीपी की कीमत रहेगी बत्तीस सौ पचास रुपये और कंबाइन वाली कीमत रहेगी इकतीस सौ पचास रुपये। धान सत्रह अठारह की कीमत यहाँ पर रहेगी तैंतीस सौ रुपये और कंबाइन वाले धान की कीमत रहेगी सत्रह अठारह की बत्तीस सौ तीस रुपये। इसके साथ किसान भाई धान पंद्रह ज़ीरो नौ की कीमत यहाँ पर रहेगी तैंतीस सौ रुपये और कंबाइन वाले धान की कीमत यहाँ पर रहेगी बत्तीस सौ चालीस रुपए। अब किसान भाई अगली मंडी ले लेते हैं हम अपनी सिरसा मंडी। सिरसा मंडी के अंदर धान पंद्रह ज़ीरो नौ की कीमत रहेगी बत्तीस सौ दस रुपये, धान सत्रह अठारह की कीमत रहेगी तैंतीस सौ बीस रुपये, धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी तीन हजार साठ रुपये और धान चौदह ज़ीरो एक की कीमत रहेगी बत्तीस सौ नब्बे रुपये। अगली मंडी आती है किसान भाई रतिया मंडी। रतिया मंडी के अंदर धान चौदह ज़ीरो एक की कीमत रहेगी तैंतीस सौ बीस रुपये, धान सत्रह अठारह की कीमत रहेगी तैंतीस सौ चालीस रुपये, धान पंद्रह ज़ीरो नौ की कीमत रहेगी इकतीस सौ सत्तर रुपये, धान पीवी वन की कीमत रहेगी तीन हज़ार पाँच रुपये और धान ग्यारह इक्कीस की कीमत यहाँ पर रहेगी चौंतीस सौ रुपये। अब आती है किसान भाइयों बेरी मंडी। बेरी मंडी के अंदर धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी सैंतीस सौ बीस रुपये, धान सत्रह अठारह की कीमत रहेगी बत्तीस सौ पचास रुपये। अगली आती है किसान भाई हमारी जीवन नगर मंडी। जीवन नगर मंडी के अंदर किसान भाई धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी सैंतीस सौ पचास रुपये, धान पंद्रह ज़ीरो नौ की कीमत रहेगी उनतीस सौ नब्बे रुपये और धान चौदह ज़ीरो एक की कीमत रहेगी किसान भाइयों इकतीस सौ नब्बे रुपये। अब हमारी आखिरी मंडी आती है भूना मंडी। भूना मंडी के अंदर किसान भाई धान चौदह ज़ीरो एक की कीमत रहेगी बत्तीस सौ दस रुपये, धान ग्यारह इक्कीस की कीमत रहेगी तैंतीस सौ सत्तर रुपये और धान ग्यारह इक्कीस हाथ वाले की कीमत रहेगी पैंतीस सौ बीस रुपये। इस तरीके से किसान भाई लगभग लगभग सभी मंडियों की जानकारी मैं आपको दे चुका हूं। फिर भी यदि कोई मंडी रह गई है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, आपको तुरंत ही जवाब देने की कोशिश करूंगा और आपकी मंडी को अगले दिन की वीडियो में जोड़ा जाएगा। वीडियो में अपना प्यार और सहयोग देने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए राम राम जी।